Good evening, welcome to Study Agora. Study Agora में आपका स्वागत है। तो आज जो है हम शुरू करेंगे, हमारा एक स्टैटिक का टॉपिक है तो वो शुरू करते हैं। उसका नाम है फोक पेंटिंग्स। ठीक है, तो ये सारी फोक पेंटिंग्स आज हम कंप्लीट करेंगे। पहली फोक पेंटिंग है मधुबनी पेंटिंग्स। ये जो है इनको मिथिला पेंटिंग्स भी बोला जाता है और ये मधुबनी टाउन बिहार से एसोसिएटेड है। ठीक है, इसके अंदर, इस पेंटिंग्स के अंदर जो सिंबल्स यूज़ होते हैं, रिलीजियस मोटिव्स यूज़ होते हैं, ठीक है, जैसे स्वास्थ्य का हो गया, डिविनिटी फिगर्स हो गए, ठीक है, वो इस पेंटिंग्स में यूज़ होते हैं। इसके अलावा जो इसके अंदर यूज़ होता है, ये गांव में रूरल एरियाज़ में आपने देखा होगा हट्स होती हैं, तो इसका जो पहले बेस दीवारों पे तैयार किया जाता है, बेस जो है तैयार किया जाता है काव डंग से और मड से, मिट्टी और <clears throat> काव डंग से तैयार किया जाता है। फिर इसके बाद जो है राइस पेस्ट और वेजिटेबल कलर्स यूज़ होते हैं, राइस पेस्ट और वेजिटेबल कलर्स यूज़ होते हैं इसको बनाने के लिए। ठीक है, तो एक ये टॉपिक्स है, Madhubani paintings are from Bihar, Mithila paintings भी बोला जाता है, जीआई टैग मिला है पेंटिंग्स को, इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये देखिए मैंने इंक्लूड करी है मधुबनी पेंटिंग्स, रिलीजियस ओकेजन्स और मैरिजेस में ये बनाई जाती है घर के बाहर। दूसरी पेंटिंग्स है पाटचित्र। ये जो है ट्रेडिशनल पेंटिंग्स है उड़ीसा से। ये जो है कैनवस और ट्रीट क्लॉथ पर जो है बनाई जाती हैं। Pattachitra very important from Orissa. Theme है इसका वैष्णवा, शिवा और शक्ति कल्ट, ठीक है, और एसोसिएटेड जगन्नाथ कल्ट से भी एसोसिएटेड है। कलर इसके अंदर यूज़ होते हैं मेनली नेचुरल सोर्सेज से यूज़ होते हैं, लैम्प ब्लैक काजल जिसको बोलते हैं, और बर्न्ड कोकोनट शेल्स यूज़ होते हैं। तो ये देखिए कृष्णा की पेंटिंग्स हैं ये पाटचित्र। फिर पाइतकार पेंटिंग्स है झारखंड से। ट्राइबल पॉपुलेशन है वहाँ की, वो जो है उनकी जो गॉडेस है माँ मनसा, उनको रिवर मतलब रिस्पेक्ट देने के लिए ये पेंटिंग्स बनाई जाती हैं। और इसकी जो है कॉमन थीम है ह्यूमन लाइफ पोस्ट डेथ। ठीक है, ह्यूमन लाइफ पोस्ट डेथ इसकी कॉमन थीम है। ये देख लीजिए आप पाइतकार पेंटिंग्स। फिर है पटुआ पेंटिंग्स, ये बंगाल से हैं, काफ़ी हिस्ट्री है इसकी, thousand of years old history है। स्टोरीज जो इसके अंदर हैं वो हिंदू गॉड्स एंड गॉडेसेस की हैं। और ये पट्टे होते हैं, पार्ट जिसको बोलते हैं, स्क्रॉल पेंटिंग्स हैं, उन पे बनाई जाती है, काफ़ी लंबी पेंटिंग्स भी होती हैं ये। तो ये देखिए आप पटुआ आर्ट है ये। कलमकारी पेंटिंग्स जो है आंध्र प्रदेश से हैं और इसके दो मेजर स्कूल हैं, श्री कलाहस्ती और मछलीपट्टनम।
और ये एग्जिस्ट कर रही थी राइट फ्रॉम विजयनगर एम्पायर। तो विजयनगर एम्पायर से भी एग्जिस्ट कर रही थी। इनको हाल ही में जो है जीआई टैग मिला है, ये पता होना चाहिए। और with the help of bamboo, इसके अंदर जो है कलम का मतलब होता है पेन, और जो है उसकी जो टिप होती है वो बैम्बू से बनी होती है, शार्प पॉइंटेड बैम्बू। और जो बेस होता है जिस पे बनाया जाता है वो कॉटन फैब्रिक से बनाया जाता है, ठीक है। तो ये देखिए आप, ये कलम है, कलमकारी पेंटिंग्स बन रही है। कलमकारी साड़ीज भी आती हैं, उसमें भी ये डिज़ाइंस होते हैं। वर्ली पेंटिंग्स से आती है महाराष्ट्र और गुजरात से, बेसिकली महाराष्ट्र से ही आती हैं ज़्यादातर, बॉर्डर गुजरात का जहाँ लगता है। इनकी हिस्ट्री है ढाई हज़ार से तीन हज़ार साल पुरानी, two thousand five hundred B C से थ्री थाउजेंड बी सी तक। ये पेंटिंग्स, अ, बेसिकली वॉल्स पे की जाती हैं और इसमें बेस जो यूज़ होता है वो red ochre, red ochre colour का बेस होता है इनका। फिर देख लेते हैं थांका पेंटिंग्स जो है ये हिमा-, अ, जो है हिमालयन स्टेट से आती हैं, बुद्धिस्ट पेंटिंग्स हैं सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख और अरुणाचल से। इसको जो है इसका जो बेस होता है वो कॉटन कैनवस होता है और जो वे, अ, जो, अ, डाइज और पेंट्स यूज़ होते हैं वो वेजिटेबल और मिनरल डाइज होते हैं, ठीक है। तो आप देखिए ये भूमि स्पर्श मुद्रा है। इसमें जो गौ-, अ, जब गौतम बुद्धा ने एनलाइटनमेंट अटेन किया एट बोध गया, ठीक है, तो, अ, उन्होंने जब एनलाइटनमेंट जैसे को निर्वाण बोलते हैं, तो उन्होंने अर्थ को विटनेस के तौर पर, क्योंकि वहाँ कोई था नहीं, तो उन्होंने अर्थ को विटनेस करने के लिए अर्थ को टच किया, इसीलिए इसको भूमि स्पर्श मुद्रा बोलते हैं। तो अर्थ उनकी विटनेस बनी कि उन्होंने एनलाइटनमेंट की प्राप्ति करी, ठीक है, जिसको निर्वाण भी बोलते हैं। और फाइनली जब उनकी डेथ हो गई एट कुशीनगर, तो उसको महापरिनिर्वाण बोलते हैं। और जब वो घर से निकले थे <clears throat> अपना जो है हॉर्स लेके, घोड़ा लेके, तो उसको बोलते हैं महाभिनिष्क्रमण, ठीक है, महाभिनिष्क्रमण। और फिलोसफी आपको पता है प्रतीत्य समुत्पाद रिलेटेड टू बुद्धिज्म, ठीक है। त्रिपिटक होते हैं इसमें, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक। मंजूषा पेंटिंग्स, मंजूषा पेंटिंग्स हैं भागलपुर रीजन से, ये भी जो है बिहार की पेंटिंग्स हैं लेकिन भागलपुर रीजन से हैं। इसको स्नेक पेंटिंग्स भी कहते हैं और अंगिका आर्ट भी कहते हैं। तो मंजूषा अगर आए तो Angika art. They are made on the boxes of jute and paper, जो डब्बे होते हैं जूट और पेपर के, उन पे इसको बनाया जाता है। तो ये देखिए मंजूषा। फिर फाड़ पेंटिंग्स है राजस्थान से, पंद्रह से तीस फीट लेंथ होती है, स्क्रोल पेंटिंग्स हैं ये, done on a long piece of cloth called phad, ठीक है। रिलीजियस पेंटिंग्स होती हैं, डिपिक्ट करती हैं पाबू जी और देवनारायण, ठीक है।
कृष्ण के अलग अलग नाम हैं जो उनको जो वैष्णवा कल्ट आप एक से बोल सकते हो, वैष्णवा स्कूल बोल सकते हो। चेरियाल पेंटिंग्स आती हैं तेलंगाना से, कलमकारी आंध्रा से आती है, बता दी, ये आती है तेलंगाना से। कॉमन थीम वही है, हिंदू एपिक्स, रामायणा, महाभारत, पुराना, भागवत पुराण, ठीक है। ह्यूज स्क्रोल पेंटिंग्स होती हैं, 45 फीट तक इनकी जो है लेंथ होती है और जीआई टैग मिला है इनको 2007 में, ठीक है। तो आप देख लेना चेरियाल। फिर है पिथौरा, पिथौरा पेंटिंग्स आती हैं गुजरात और एमपी के ट्राइबल कम्युनिटीज से, ठीक है। रिलीजियस होती हैं, स्पिरिचुअल होती हैं। They are painted on the walls of house to bring peace and prosperity, और एनिमल का डिपिक्शन भी होता है इसमें। तो देख लीजिए चेरियाल पेंटिंग्स गुजरात और एमपी। फिर आखिरी पेंटिंग्स हम देखते हैं सौरा पेंटिंग्स उड़ीसा की। म्यूरल पेंटिंग्स होती हैं ये और लार्जली रिचुअलिस्टिक होती हैं। ह्यूमन शेप को बहुत sketch like stick like figures में दिखाया जाता है, ऐसे जैसे आप अगर ऐसे देख लो तो ये इस टाइप का फिगर्स होते हैं, ह्यूमन फिगर्स, उसको ऐसे बनाया जाता है, ठीक है। ये हैं आपकी Saura paintings. Saura paintings are from Orissa, ठीक है। तो ये आज का मैंने आपको बता दिया सारी पेंटिंग्स का। तो फिर आप जो है चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। ये जो है मैं स्टैटिक की एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मैं आपको बताऊंगा अभी। अभी जो हाल ही में upsc का प्रीलिम्स हुआ है, वर्ड टू वर्ड दो क्वेश्चन तो डायरेक्ट वर्ड टू वर्ड आए हैं। सोलर स्टॉर्म पे जो क्वेश्चन था क्या इफेक्ट होता है उसका, जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म भी इसको बोलते हैं, सोलर फ्लेयर्स की वजह से। और एक क्वेश्चन जो है वेब 3.0 डायरेक्ट आया है, नॉन फंजिबल टोकन आया है, इन्फ्लेशन मैंने बताया था उस पर क्वेश्चन आया है। फिर उसके बाद जो है मैंने आपको बताया था कि रामानुज का जो मार्ग है फिलोसफी में, क्योंकि मैं फिलोसफी का स्टूडेंट हूँ, फिलोसफी ऑप्शनल है मेरा, तो मैंने बत, उसमें बताया था कि अलग अलग स्कूल्स हैं वेदांत के, जैसे कि अद्वैत है आपका, विशिष्ट अद्वैत है, द्वैतवाद है, शुद्ध अद्वैत है, द्वैत अद्वैत है। तो मैंने उसमें बताया था कि जो रामानुज का जो मार्ग है वो जो है ज्ञान मार्ग है, भक्ति मार्ग है, डिवोशन का मार्ग है। वो सीधे सीधे डिवोशन आया था वहाँ, सीधे सीधे डायरेक्ट आपको जो है नंबर मिलने थे उसमें, वो आया है मेरे जो है नोट्स में से। इसके अलावा मैं और भी देख रहा हूँ अभी, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं। मैंने helper T cell, helper B cells के बारे में बताया था, बहुत बेसिक क्वेश्चन आया कि ये होते क्या हैं। आपका इनेट ह्यूमन जो है इम्यून सिस्टम था, मैंने बताया था कि शुरुआत में जो है न्यूट्रोफिल्स अटैक करती हैं, मैक्रोफेजेस अटैक करते हैं, उसके बाद आपका कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन भी मैंने बताया था, और ये भी बताया था helper T cells, B cells क्या करती हैं, आपकी लॉन्ग लास्टिंग इम्यूनिटीज, इम्यूनोग्लोबुलिन्स बनाती हैं, ठीक है। तो मैं आपको विथ प्रूफ बताऊंगा, मेरे वीडियोस में आप देख भी सकते हैं जा, चा, चाह के आप जो है ये क्वेश्चंस जो है डायरेक्ट आए हैं, 5 से 6 से 8 क्वेश्चंस डायरेक्ट इनडायरेक्ट मिला के दस, दस क्वेश्चंस अराउंड 8 से 10 क्वेश्चंस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मिला के दोनों आए हैं। आप सोच लीजिए कितना 10 क्वेश्चंस आना है, बहुत बड़ी बात है upsc के अंदर, ठीक है। तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, have a nice day.